तो अब देखिए, अब इन्होंने बोला हुआ है कि red hot carbon will remove oxygen from the oxide XO and YO but not from ZO। ठीक है, यानी कि जो कार्बन है वो XO और YO को तो रिड्यूस कर दे रहा है, लेकिन ZO को रिड्यूस नहीं कर पा रहा, यही बोल रहे हैं। अच्छा, ZO को रिड्यूस नहीं कर पा रहा तो इसका मतलब क्या है कि इसका जो एसआरपी है वो इन सब में सबसे कम होगा। भाई कॉन्सेप्ट ही यही ना कि जिसका एसआरपी ज्यादा उसका रिडक्शन होता है। तो अगर इसका एसआरपी ज्यादा होता तो इसको भी रिडक्शन कर देता, क्योंकि तो इसका मतलब एसआरपी की बात करें तो एसआरपी Z का सबसे ज्यादा, वो सबसे कम होगा, सॉरी सबसे ज्यादा होगा ना, ठीक है, तो इसलिए इसको रिड्यूस नहीं कर पा रहा। अच्छा, पर यहाँ पर जो ऑर्डर पूछा हुआ है वो एक्टिविटी का पूछा हुआ है। एक्टिविटी का मतलब कि एक्टिविटी क्या होता है कि भाई मेटल रिएक्ट कर जाए, ऑक्सीडाइज हो जाए, ठीक है, तो एक तरह से एसओपी पूछा हुआ है। तो यानी कि इसका, अगर इसका एसआरपी सबसे ज्यादा है तो अब इसको क्या कर सकते हैं, तो इसका, अ, ये नहीं कर सकते, ठीक है, तो यानी कि इसका एसओपी क्या होगा, इसका एसओपी कम हो रहा होगा। अच्छा, अब क्या बोल रखे हैं कि the order of activity of metal X Y Z. अच्छा, दूसरा एक और इन्होंने लाइन बताई है कि Y will remove oxygen from XO, ठीक है, तो वाई क्या करता है, इससे, अ, रिमूव कर लेता है, तो रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन क्या हो गया, रिडक्शन, ठीक है, तो यानी कि तो इसका रिडक्शन हो रहा है तो इसका ऑक्सीडेशन होगा, ठीक है, तो यानी कि वाई से अगर एक्टिविटी की बात करें तो Y is greater than X, और वो तो सबसे आगे रहेगा ही, Z तो सबसे ज्यादा एक्टिव था, उसको कोई रिड्यूस ही नहीं कर पा रहा था।